हेलो दोस्तों, welcome to main point study. So आज हम करने वाले हैं पार्ट तीन कक्षा दस का इतिहास का, जिसका नाम है जी भूमंडलीकृत विश्व का बनना। ओके, आपकी बुक के अंदर शायद इस चैप्टर का नंबर फोर हो सकता है, फाइव भी हो सकता है, उस उसको पे मत जाओ, नंबर पे मत जाओ, चैप्टर का नाम देखो, भूमंडलीकृत विश्व का बनना। बहुत ज़्यादा ईजी चैप्टर है ये। ओके, तो चलो जी हम शुरू कर देते हैं। मैं आपको बता दूं, अगर आपका इंग्लिश मीडियम है ना तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, इंग्लिश के notes के साथ मैंने अलग वीडियो बना रखी है। ओके, भूमंडलीकृत का बनना। अब सबसे पहले तो भूमंडलीकृत विश्व का मतलब क्या होता है पहले ये समझ लेते हैं। हमारी प्रथा हम चैप्टर के नाम से शुरू करते हैं। तो चैप्टर का नाम है जी भूमंडलीकृत विश्व का बनना। तो ये भूमंडलीकृत का मतलब क्या होता है, देखो आज का जो विश्व है ना वो भूमंडलीकृत विश्व है। अब ये भूमंडलीकृत विश्व क्या होता है? एक ऐसा विश्व, एक ऐसी दुनिया जहां पर बहुत बड़े लेवल पे ट्रेड होता हो, यानी व्यापार होता हो, एक जगह की टेक्नोलॉजी प्रौद्योगिकी दूसरी जगह जाए, एक जगह की संस्कृति दूसरी जगह के जगह जाए, एक जगह के लोग दूसरी जगह जाए, तो उसी को कहते हैं जी हम भूमंडलीकृत। क्या आज का विश्व भूमंडलीकृत है? बिल्कुल। आज बहुत बड़े लेवल पे व्यापार होता है, ठीक है, बहुत सारे लोग एक जगह से दूसरी जगह और दूसरी जगह से एक जगह आते हैं, ठीक है, बहुत बड़े लेवल पे टेक्नोलॉजी एक्सचेंज होती है, जैसे कि प्रिंटिंग प्रेस हो गई, ठीक है। तो जो प्रिंटिंग प्रेस है क्या भारत की टेक्नोलॉजी है? नहीं, बट भारत के लोग भी आज उसका यूज़ कर पा रहे हैं, है ना। तो आज का जो विश्व है भूमंडलीकृत विश्व है, ठीक है। तो इस चैप्टर में हम ये पढ़ने वाले हैं कि जो भूमंडलीकृत है, जो भूमंडलीकृत विश्व है वो बना कैसे, मतलब क्या स्टार्टिंग से ही हम बहुत ज़्यादा व्यापार करते थे? The answer is no. तो ये कैसे व्यापार कैसे बढ़ा, किस वजह से जो ये व्यापार है, जो टेक्नोलॉजी का एक्सचेंज है, लोगों का एक जगह से दूसरी जगह जाना कैसे इतना ज़्यादा बढ़ गया, उसके बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। चलो जी, ये हमें समझ आ गया। तो पहला टॉपिक है जी आधुनिक युग से पहले। अब सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि चलो आज का विश्व तो भूमंडलीकृत विश्व है, है ना। तो जब भूमंडलीकृत विश्व नहीं था, यानी पुराने टाइम की बात करें तो पुराने टाइम में क्या होता था? तो ऐसा है कि पुराने टाइम में भी व्यापार होता था, यानी व्यापार आधुनिक युग से पहले में भी उपस्थित था, बट कम था। आज मान लो हज़ार करोड़, दस हज़ार करोड़ का व्यापार होता है ना, तो पहले क्या होता था, एक दो लाख रुपए का ही व्यापार होता था, मतलब व्यापार था बट बहुत ही ज़्यादा कम था। इसलिए ही हम पहले के टाइम को भूमंडलीकृत विश्व नहीं कहते, क्योंकि बहुत बड़े लेवल पे व्यापार नहीं होता था। भूमंडलीकृत विश्व का मतलब ये होता है जहाँ बहुत बड़े लेवल पे व्यापार होता हो, ठीक है। इसीलिए ही हम पुराने वाले टाइम को भूमंडलीकृत विश्व नहीं कहते, बट आज वाले टाइम को भूमंडलीकृत विश्व कहते हैं, आज की दुनिया को भूमंडलीकृत विश्व कहते हैं। क्यों? क्योंकि आज बहुत बड़े लेवल पर ट्रेड होता है। चलो, तो हमें समझ आ गया कि पुराने टाइम में भी व्यापार था, बट वो थोड़ा कम था, ठीक है। अब हमें कैसे पता जी व्यापार था? तो मैं आपको बता दूं तीन हज़ार ईसा पूर्व। अब ये ईसा पूर्व का मतलब क्या होता है ये बता देता हूं मैं, इसको इंग्लिश में कहते हैं बी सी ई। अब इसका मतलब क्या होता है, ध्यान से सुनना। जो ईसा मसीह है ना, शायद आपको ये बात पता हो कि हमारा जो कैलेंडर है ना वो क्रिश्चियन कैलेंडर है, क्रिश्चियन एरा के टाइम पीरियड को दिखाता है। तो माना जाता है कि जो ईसा मसीह का जन्म है ना वो ज़ीरो ज़ीरो ईसा ईस्वी में हुआ था, मतलब ज़ीरो सन में हुआ था, ठीक है। तो ज़ीरो ईयर से अगर हम पहले जाएं, मान लो ज़ीरो ईयर से 100 साल पहले जाएं, तो उसे हम कहेंगे 100 BCE, यानी 100 ईसा पूर्व का टाइम, ठीक है। अगर हम ईसा मसीह के जन्म से 200 साल पहले जाएंगे तो हम उसको कहेंगे जी 200 BCE, यानी 200 ईसा पूर्व। समझ आया आपको? दोबारा से बताता हूँ। ईसा मसीह का जन्म माना जाता है कि ज़ीरो ईयर में हुआ, तो उस ईयर से, ज़ीरो ईयर से पहले के जो भी टाइम थे ना, उसको अगर मान लो ईसा मसीह के जन्म से 100 साल पहले की बात हो रही हो तो उसको 100 ईसा पूर्व कहेंगे, हज़ार साल पहले की बात हो रही हो तो इसको हज़ार ईसा पूर्व कहेंगे, और अगर 3000 साल पहले की बात हो रही हो तो उसको हम 3000 ईसा पूर्व कहेंगे। समझ आ गया आपको? जब हम ईसा मसीह के जन्म के पहले की बात करते हैं तो उसको ईसा पूर्व कहते हैं। तो ये जो बात है वो 3000 साल पहले की है, यानी ईसा मसीह के जन्म होने से भी 3000 साल पहले तक व्यापार होता था, ठीक है, उस टाइम से ही व्यापार होता था। ओके, तो यही बात लिखी हुई है कि 3000 ईसा पूर्व में समुद्री तटों पर होने वाले व्यापार के माध्यम से सिंधु घाटी सभ्यता उस इलाके से जुड़ी हुई थी जिसे आज हम पश्चिमी एशिया के नाम से जानते हैं। अब इसका मतलब क्या है, जो पश्चिमी एशिया के देश है ना, पश्चिमी एशिया के देश जैसे अफ्रीका वगैरह, ये सारे के सारे पश्चिमी एशिया के देश हो गए। तो 3000 ईसा पूर्व, अभी सिंधु घाटी सभ्यता क्या है पहले तो मैं ये भी बता देता हूँ। सिंधु सुना है ना आपने, इंडस, सिंधु नदी, सिंधु नदी भारत की नदी है। तो उस सिंधु नदी के आसपास के जो लोग हैं, यानी जो भारत के लोग हैं, माना जाता है कि वो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग हैं, ठीक है। तो ये बोला गया है कि 3000 साल पहले भी, ईसा मसीह के जन्म से भी 3000 साल पहले, यानी 3000 ईसा पूर्व भी हम क्या करते थे, व्यापार करते थे, समुद्री तटों से व्यापार करते थे। किन से व्यापार करते थे हम, यानी सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग हैं ना, वो पश्चिमी एशिया के देशों से व्यापार करते थे, ठीक है। I hope ये बात आपको क्लियर हो गई हो। हज़ार साल पहले, अब क्वेश्चन ये आता है जी आपको कैसे पता, आप पूछ सकते हो कि सर आपको कैसे पता व्यापार होता था, आप तो जिंदा नहीं थे। बिल्कुल व्यापार उस टाइम भी होता था। ये पता है हमें कैसे पता चला कि हज़ार साल से भी ज़्यादा समय में मालदीव के समुद्र में पाई जाने वाली कोड़ियाँ, जिन्हें पैसे या मुद्रा के रूप में इस्तेमाल किया जाता था, वो हमें मिली है और वो हमें चीन, पूर्वी अफ्रीका तक पहुंचती थी। मतलब पूर-, पूर्वी, अ, अफ्रीका में और चीन में भी मिली है। मेरे कहने का मतलब क्या है, देखो कोड़ी आपने सुना होगा ना, कोड़ियों के दाम। कोड़ी बेसिकली है ना एक करेंसी हुआ करता था पहले ना, कोड़ियों को पैसों की तरह यूज़ किया जाता था बहुत टाइम पहले, बहुत टाइम पहले। ये जो नॉर्मल करेंसी आज जो हम दस रुपये सौ रुपये ऐसे जो नोट वगैरह होते हैं ना, ये तो आज आए हैं, बट एक टाइम था जब कौड़ियाँ वगैरह, सीशेल होता है ना जो, उसका यूज़ किया जाता था, ठीक है। इसलिए ये कहावत बनी है कि कौड़ियों के दाम भेज दिए, यानी बहुत कम दामों पर भेज दिए। तो अगर मैं हज़ार साल पहले की बात करूँ ना, तो हज़ार साल पहले जो मालदीव्स में जो कौड़ियाँ पाई जाती थी ना, वो हमें चीन में भी मिली है और पूर्वी अफ्रीका में भी मिली है। इसका क्या मतलब है कि चीन के लोग हैं ना, कोई ना कोई व्यापार करते होंगे हमारे मालदीव्स के लोगों से और फिर वो चीज़ ले लेते होंगे और जो हमारे मालदीव्स के लोग हैं उनको कोड़िया दे देते होंगे, है ना। तो ऐसे व्यापार होता था। साथ में अफ्रीका के भी, पूर्वी अफ्रीका में भी ऐसा होता होगा, पूर्वी अफ्रीका के लोग आ, हमारे मालदीव्स के लोगों को कुछ बेचते होंगे और मालदीव्स के लोग उनको आ, क्या देते होंगे, कोड़िया वगैरह देते होंगे। अब ये मालदीव्स का इंडिया से क्या लेना देना है, सिंधु घाटी सभ्यता क्या, से क्या लेना देना है? आपको पता है ना मालदीव्स कहाँ है, ये भारत है ना, जैसे मैं वी शेप में भारत बना रहा हूँ तो भारत के नीचे ना साइड साइड में छोटे छोटे आइलैंड देखोगे वो मालदीव्स है, ठीक है। तो यानी ऑब्वियस सी बात है मालदीव्स पास में हमारे, तो हम भी हम भी एक तरह से व्यापार ही करते होंगे। तो ये यही बता रखा है कि जो मालदीव्स में मिलने वाली कोड़ियाँ हैं ना वो हमें चीन में और अफ्रीका में भी मिली है। इसका मतलब व्यापार तो होता था, चीज़ों का एक्सचेंज तो होता था और कोड़ियों को पैसे की तरह प्रयोग किया जाता था। चलो ये भी समझ आ गया। तो यानी व्यापार तो होता था। क्या लोग भी एक जगह से दूसरी जगह तक जाते थे? बिल्कुल हाँ, लोग भी बहुत बड़े लेवल पर उस टाइम, बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पर तो नहीं, मतलब छोटे लेवल पर, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह जाते थे। अच्छा जी, हम ये कैसे कह सकते हैं? ये हम इसलिए कह सकते हैं क्योंकि उस टाइम जो बीमारी है वो भी एक जगह से दूसरी जगह फैल फैलती गई। अब मेरे कहने का मतलब क्या है, कोई बीमारी अगर एशिया के लोगों को हुई ना तो वो इंडिया के लोगों को भी हुई और साथ ही में हमारे एशिया के लोग, अफ्रीका के लोगों को भी हुई। इसका मतलब कोई ना कोई तो ऐसा बंदा हुआ होगा ना, ऐसा तो नहीं कि बीमारी जो है वो उड़ के चली गई, ऐसा तो नहीं हुआ होगा, ठीक है। सबसे पहले बीमारी मान लो किसी एशिया के पर्सन को ही, तो एशिया के पर्सन से वो एशिया का पर्सन जिसको वो बीमारी थी वो अफ्रीका गया तो वहाँ पर फैल गई बीमारी, फिर वो अफ्रीका का बंदा कहीं गया। तो यानी लोग भी एक जगह से दूसरी जगह जाते थे, पर बहुत बड़े लेवल पर नहीं जाते थे, छोटे लेवल पर जाते थे, बहुत कम लोग जाते थे, ठीक है। तो इससे पता चला है, जैसे कि हम ये कोविड नाइन्टीन का वो ले ले, जैसे चाइना में स्टार्ट हुआ ये कोविड नाइन्टीन, उसके बाद देखो पूरी दुनिया में आज फैल गया। क्यों? क्योंकि आज भूमंडलीकृत विश्व है। उस टाइम शायद इतनी तेज़ी से बीमारी नहीं फैलती क्योंकि इतना ज़्यादा लोग एक जगह से दूसरी जगह नहीं जाते थे, बट आज क्योंकि लोग बहुत ज़्यादा एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, इसकी वजह से जो हमें चाइनीज़ वायरस है उसका असर बहुत ज़्यादा बुरा देखने के लिए मिला, ठीक है। तो यही बात लिखी हुई है कि बीमारी फैलने वाले जो कीटाणु होते थे का दूर दूर तक पहुंचने का इतिहास भी सातवीं सदी तक ढूंढा जा सकता है। मतलब सातवीं सदी में भी ये जो बीमारियां हैं वो एक जगह से दूसरी जगह जाती थी, जो बीमा, बीमारी के कीटाणु हैं वो एक जगह से दूसरी जगह, ऑब्वियस सी बात है किसी इंसान के अंदर ही वो कीटाणु होंगे और जब वो दूसरी जगह जाता होगा तो दूसरी जगह भी वो फैल जाती होगी। और तीसरी जो हमारी तेरहवीं शताब्दी ना, अच्छा ये सदी का मतलब भी बता देता हूँ, ठीक है। बीसी तो मैंने बता दिया, यानी ईसा पूर्व बता दिया। अब ये वीं सदी भी सुन लो, ठीक है, जैसे सातवीं सदी आठवीं सदी क्या होता है? सातवीं सदी होती है सात सौ साल, जैसे जैसे ज़ीरो पे तो हमारे ईसा मसीह का जन्म हुआ था, तो उनके जन्म के सात सौ साल बाद के टाइम पीरियड को सातवीं सदी बोला जाता है। उनके जन्म के तेरह सौ साल बाद के टाइम पीरियड को तेरहवीं शताब्दी बोला जाता है, ठीक है, या तेरहवीं सदी बोला जाता है, ठीक है। अच्छा एक और बात बता दूं, जब आपसे सातवीं सदी की बात करी गई हो तो सातवीं सदी में पता है कौन सा टाइम आता है? सौ साल आते हैं, ठीक है, सौ साल आते हैं। कौन से सौ साल? 600 साल से लेकर 700 साल के जो बीच का टाइम पीरियड है ना, उसको कहा जाता है सातवीं सदी, ठीक है। अगर मैं आपसे बोलूं कि ये कौन सी सदी चल रही है तो आप क्या बोलोगे? ये कौन सी सदी चल रही है? ये जी इक्कीसवीं सदी चल रही है। इक्कीसवीं सदी कैसे चल रही है? इक्कीसवीं सदी जो है वो 2000 से स्टार्ट होती है और 2100 तक रहती है। तो ये कौन सी सदी हो गई? 2100 सदी हो गई। I hope ये बात आपको क्लियर हो गया, इक्कीसवीं शताब्दी हो गई है, ठीक है। I hope ये बहुत अच्छे से क्लियर हो गया हो आपको। अगर मान लो आपसे सातवीं सदी बोलता है, सातवीं सदी बोलता है तो याद रखना जो सातवीं सदी है वो 600 से छह सौ, छह सौवें साल से लेकर सात, सात सौवें साल तक है। अगर आपसे तेरहवीं सदी बोलता है तो वो बारह सौ, बारह सौवें साल से लेकर तेरह सौ साल, तेरह सौ वो साल के बीच का जो टाइम पीरियड है उसको बोलते हैं, ठीक है। I hope आपको क्लियर हो गया। और तेरहवीं शताब्दी में तो हमें पुख्ता सबूत मिले हैं, जिससे हमें ये पता चला है कि जी लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते थे और बीमारियों के हमें पुख्ता सबूत मिले हैं, तो इसका मतलब लोग भी एक जगह से दूसरी जगह जाते थे। चलो हमें क्या समझ आया कि आधुनिक विश्व से पहले भी व्यापार होता था, बहुत बड़े, बहुत बड़े लेवल पर नहीं होता था, कम लेवल पर होता था। ईसा मसीह के जन्म से तीन हज़ार साल पहले भी सिंधु घाटी के जो लोग हैं, भारत के जो लोग हैं, वो पश्चिमी एशिया और अफ्रीका के लोगों से व्यापार करते थे। कैसे पता चला? कौड़ियाँ मिली है हमें, जो कि चाइना में भी मिली है हमें और साथ में अफ्रीका के में भी मिली है, और लोग भी एक जगह से दूसरी जगह जाते थे। ये कैसे पता चलता है? क्योंकि बीमारियों का भी प्रसार हो रहा था। ओके, तो उसका मतलब उस टाइम भी वैश्वीकरण था। वैश्वीकरण का क्या मतलब होता है जी? वैश्वीकरण एक आर्थिक प्रणाली है जिसमें वस्तु, सेवाएं, विचार, विचार का मतलब एक तरह से धर्म होता है, मैं समझाऊंगा विचार का मतलब क्या होता है, प्रौद्योगिकी तथा लोग एक जगह से दूसरी जगह खुली आवाजाही हो। इसका मतलब वैश्वीकरण पहले भी था, बट वैश्वीकरण पहले बहुत ही कम था, ठीक है। देखो वस्तु भी एक जगह से दूसरी जगह जाती थी, सेवाएं भी एक जगह से दूसरी जगह, चीज़ें एक जगह से दूसरी जगह जाती थी ना। चीन के लोग कुछ ना कुछ बेचते होंगे हमारे मालदीव्स के लोगों को, तभी तो चीन के लोगों के पास कौड़ियाँ आई, तो यानी वस्तु भी एक जगह से दूसरी जगह जाती होगी, सेवाएं भी, और साथ में विचार। विचार का मतलब एक तरह से होता है संस्कृति, या मैं बोलूँ धर्म, ठीक है। जैसे बौद्ध धर्म है, इंडिया में आया, इंडिया से पूरी दुनिया में फैल गया बौद्ध धर्म। कैसे फैला? जब लोग एक जगह से दूसरी जगह जगह गए। क्रिश्चियन धर्म कैसे फैला? जब एक जगह से लोग दूसरी जगह गए, है ना, पूरी दुनिया में। भारत में भी क्रिश्चियन पाए जाते हैं। और साथ ही में जैसे कि हमारे, हम बात करें इस्लाम की, तो इस्लाम भी सऊदी अरेबिया से स्टार्ट हुआ था, अरब वगैरह जो ममालिक है, अरब जो देश है वहाँ से स्टार्ट हुआ था, बट पूरी दुनिया में फैल गया। कैसे फैला? क्योंकि जो बहुत सारे लोग थे जो कि इस्लाम धर्म को मानते थे, उन्होंने पूरी टीचिंग जो थी, जो शिक्षाएँ थी इस्लाम की, वो पूरी दुनिया में फैलाई, है ना। तो ऐसे ही विचारों का भी आदान प्रदान हुआ, वैश्वीकरण हुआ। साथ में प्रौद्योगिकी यानी टेक्नोलॉजी, जैसे प्रिंटिंग प्रेस का एग्जाम्पल दिया था, वो भी एक जगह से दूसरी जगह गई। तो यानी वैश्वीकरण पहले भी होता था, बट बहुत कम लेवल पे होता था, बहुत छोटे लेवल पे होता था। ओके, अच्छा, हमें यह भी समझ आ गया कि व्यापार होता था। अब व्यापार का रास्ता क्या था? जैसे आज तो बड़ी बड़ी सुपर हाईवे, ये हाईवे होता है ना, बट उस टाइम तो नहीं थे। तो उस टाइम कौन से रास्ते का यूज़ किया जाता था? तो उस टाइम जो रास्ता यूज़ किया जाता था ना, उनको रेशम मार्ग बोला जाता है, ठीक है। रेशम का मतलब क्या होता है? सिल्क रूट। सिल्क वॉर्म सुना है ना आपने, सिल्क रूट। तो सिल्क रूट का यूज़ किया जाता था, दुनिया जुड़ती थी सिल्क वॉर्म से, मतलब सिल्क वॉर्म कह रहा हूँ, सॉरी, सिल्क रूट से। यानी सिल्क रूट का मतलब क्या होता है? रास्ता, ठीक है, तो जो रेशम मार्ग है ना वो पूरी दुनिया के जितने भी देश थे या जितने भी एरिया थे उनको एक दूसरे से जोड़ने का काम करता था। ठीक है, अब देखो इस नाम से यानी रेशम मार्ग से आपको एक चीज़ तो अच्छे से पता चल गई होगी, क्योंकि ज़्यादातर जो इस मार्ग से है ना रेशम एक जगह से दूसरी जगह एक्सपोर्ट किया जाता था, यानी ज़्यादातर इस रेशम मार्ग से रेशम का ही व्यापार होता था। ठीक है, अब रेशम मार्ग का क्या डेफिनेशन है, देखो ये लिखी हुई, सिल्क रूट व्यापार मार्ग का एक जटिल जाल था, मतलब एक व्यापार मार्ग थे, इसमें मार्ग वगैरह जो रास्ते वगैरह थे ना उन्हीं को हम सिल्क रूट कहते हैं, जिसमें लोग दुनिया के दूर दूर स्थित भागों के बीच व्यापारिक और सांस्कृतिक संपर्क बनाते थे, यानी व्यापार भी करते थे और अपनी संस्कृति को भी एक जगह से दूसरी जगह ले जाते थे। जैसे बौद्ध अनुयायी हो गए, हमारे क्रिश्चियन हो गए, मिशनरी हो गए, साथ ही में हमारे इस्लाम धर्म को मानने वाले लोग भी क्या थे, एक जगह से दूसरी जगह गए, किन किस रास्ते से, सिल्क रूट से। ठीक है, चलो सिल्क मार्ग के नाम से पता चलता है कि इस मार्ग से पश्चिमी को भेजे जाने वाले चीनी रेशम का इतना महत्व था। अब मैं आपको एक बात भी बता देता हूँ, एक्चुअल में ना आप देखोगे कि ज़्यादातर ये जो रेशम मार्ग है ना वो चीन से ही कनेक्टेड है, क्योंकि उस टाइम में ना सबसे ज़्यादा रेशम का व्यापार चीन ही करता था। तो ये बात लिखी गई है कि ना जो पश्चिम में पाए जाने वाले जो पश्चिमी लोग हैं ना वो इसको रेशम मार्ग इसलिए बोलते थे क्योंकि उस टाइम है ना जो पश्चिमी जो देश हैं उनमें चीनी रेशम की बहुत ज़्यादा डिमांड थी। तो इससे हमें यही पता चलता है कि उस टाइम चीनी रेशम जो था, ठीक है, चीन का जो सिल्क था ना वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता था, सिल्क से बने कपड़े वगैरह। ओके, जो इतिहासकारों ने बहुत सारे सिल्क मार्गों के बारे में बताया है, यानी उन्होंने बहुत सारे सिल्क मार्ग के बारे में, आपको पिक्चर भी दिखाऊंगा मैं जिसमें आप देखोगे कि अलग-अलग रास्ता है, अलग-अलग देशों को आपस में जोड़ता है ये, ठीक है, ये रास्ते वगैरह जोड़ते हैं। ठीक है, तो अलग-अलग इतिहासकारों ने बताया कि अलग-अलग रास्ते थे, सिल्क रूट थे, सिर्फ एक सिल्क रूट नहीं था, बहुत सारे अलग-अलग सिल्क रूट थे। ये समुद्र के रास्ते भी थे और ज़मीन के रास्ते भी थे। ठीक है, वैसे जो समुद्र का रास्ता था उसको जो उससे ज़्यादातर जो व्यापार होता था ना वो मसालों का होता था। ठीक है, जो अरब, आपको पता है ना भारत का नाम हिंद, हिंदुस्तान क्यों पड़ा, क्योंकि है ना जब ये आ, हमारे जो अरब के लोग थे जब इंडिया के अंदर आए थे ना पहली बार, तो उस टाइम है ना एक रिवर थी, हमारे भारत की एक जो रिवर थी जिसका नाम था सिंधु, याद है ना अभी ऊपर हमने पढ़ा था सिंधु, तो वो सिंधु बोलने में उनको दिक्कत होती थी तो वो हिंदू हिंदू बोलते थे उसको, और उसी से नाम पड़ गया फिर हिंदुस्तान। ठीक है जी, तो यही है कि मसाले वगैरह भी एक्सपोर्ट किए जाते थे इन सिल्क मार्गों से, और ज़मीन पे तो व्यापार होता ही था रेशम वगैरह का, है ना। और ये सिर्फ ज़मीन या समुद्र से होकर गुजरने वाले ये रास्ते ना केवल एशिया के विशाल क्षेत्रों को एक दूसरे से जोड़ते थे, जोड़ने का काम करते थे, बल्कि एशिया को यूरोप और उत्तरी अफ्रीका से भी जोड़ते थे। ठीक है, मतलब सिर्फ एशिया के ही जो देश है उनको आपस में नहीं जोड़ते थे, साथ ही में एशिया को, पूरे एशिया को यूरोप और उत्तरी अफ्रीका से भी जोड़ते थे। ठीक है जी, और इन मार्गों से मैंने आपको बता ही दिया, जो चीनी पोट्री होते थे ना, आप पोट्री आपको पता है ना क्या कहते हैं उसको, मटके जैसा होता है जो है ना, मसाले वगैरह, धातु वगैरह, ये सारे के सारे एक जगह से दूसरी जगह इनकी आवाजाही होती थी। और जो चीनी जो लोग हैं जब वो रेशम भेजते थे, ठीक है, तो उनके पास सोना चांदी आता था। आपको पता है ना भारत को एक टाइम पे सोने की चिड़िया बोला जाता था, पता है क्यों बोला जाता था?
क्योंकि जो अरब देश के लोग, अरब जो लोग हैं, जब वो भारत के अंदर आते थे तो हमारा मसाला वगैरह खरीदते थे और हमको सोने में पेमेंट करते थे। और पूरी दुनिया का आज भी अगर मैं बताऊँ ना, पूरी दुनिया के सत्तर परसेंट जो मसाले है वो भारत ही एक्सपोर्ट करता है। तो उस टाइम तो बहुत ज़्यादा था। और जो भी ये अरब देश के लोग थे या कोई भी अलग अलग कंट्री के, यूरोप के और हमारे अलग अलग देशों के जो लोग थे, वो आते थे समुद्र के रास्ते या हमारे जो रेशम मार्ग है वहाँ से आते थे और मसाले वगैरह लेते थे और सोना वगैरह देते थे हमें, बदले में सोना चांदी दे देते। तो इसलिए भारत को उस टाइम सोने की चिड़िया बोला जाता था। ओके, चलो जी, ऐसे मार्ग मार्ग ईसा पूर्व के समय में ही सामने आ चुके थे, मतलब ईसा मसीह के जन्म से पहले भी इनका यूज़ किया जाता था, ठीक है। और लगभग पंद्रहवीं शताब्दी तक अस्तित्व में थे। इसका मतलब है कि फिफ्टीन सेंचुरी यानी पंद्रहवीं सौ साल तक है ना इसका यूज़ किया जाता था। ईसा मसीह के जन्म के पंद्रह सौ साल, जैसे आज दो हज़ार इक्कीस चल रहा है ना, तो पंद्रह सौ टाइम की बात करें ना तो उस टाइम तक यूज़ किया जाता था। अच्छा जी, अब क्वेश्चन ये आता है कि इनका यूज़ बंद क्यों कर दिया गया जी, आज क्यों नहीं किया गया? तो उस टाइम में ना राजा रानी वाला सिस्टम था, आपको पता ही है, भारत के अंदर भी अलग अलग राजा होते थे और दूसरी कंट्री के अंदर भी अलग अलग राजा होते थे। तो है ना वो क्या करते थे, अपनी सेना को इसी रास्ते से भेजते थे दूसरी कंट्री में अटैक करने के लिए। तो है ना फिर ऑब्वियस सी बात है, अगर वो सेना बीच में किसी व्यापारी को पकड़ लेती थी तो वो फिर उनसे चीज़ें छीन वगैरह लेती थी, है ना, इससे नुकसान होता था। तो धीरे धीरे व्यापारियों ने और बहुत सारे लोगों ने इन मार्गों का उपयोग करना बंद कर दिया, धीरे धीरे कम कर दिया और फिर एकदम से बंद ही कर दिया। ओके, और व्यापार और संस्कृति आदान प्रदान दोनों प्रक्रियाएं साथ साथ चलती थी। मैंने आपको बता दिया व्यापार तो होता ही था इस मार्ग से, साथ में संस्कृति भी एक्सचेंज होती थी, यानी एक देश की संस्कृति दूसरे देश में फैलती थी। जैसे ये जो ईसाई धर्म है वो भी दूसरे देशों में कैसे फैला, इसी रेशम मार्गों से फैला। मुस्लिम धर्म के लोग जो हैं, मुस्लिम जो हमारा इस्लाम धर्म है वो कैसे फैला, पहले जो है इस्लाम धर्म वो कहाँ था, सिर्फ अरब के देश में था, ठीक है, मक्का मदीना में था। उसके बाद जो इस्लाम धर्म को मानने वाले लोग हैं ना वो पूरी दुनिया में फैल गए और अपनी टीचिंग वगैरह बताई, तो वो पूरी दुनिया में किस रास्ते से फैले, यही हमारे रेशम मार्ग से। बौद्ध धर्म के अनुयायियों ने भी यही किया, सिल्क रूट का रास्ता अपनाया और अलग अलग दिशाओं में वो फैल गए, ठीक है। चलो हमें ये समझ आ गया कि चीज़ों का भी आदान प्रदान होता था और साथ ही में लोग भी एक जगह से दूसरी जगह जाते थे और साथ ही में धर्म भी यानी संस्कृति भी एक जगह से दूसरी जगह गई। अच्छा, एक मज़े की बात और बताता हूँ, भोजन की यात्रा, नेक्स्ट टॉपिक यही है, स्पैगेटी और आलू। एक्चुअल में जो खाने की चीज़ें हैं ना वो भी एक जगह से दूसरी जगह गई। मेरे कहने का मतलब जैसे आज भारत में, भारत में आपको मोमोज मिलते हैं, ठीक है, क्या भारत की ट्रेडिशनल हमारी डिश है मोमोज? नहीं, ठीक है। अगर आप पूछोगे बिल्कुल ही, क्या 1990 में मोमोज वगैरह मिलते थे इंडिया में? नहीं मिलते थे, ठीक है, ये आज आना शुरू हुए हैं। तो ये जो हमारे खाना है ना, ये भी उस टाइम क्या था, अलग-अलग देशों में फैला और ये खाने की जो चीज़ें हैं वो भी अलग-अलग देशों में फैली। जैसे मैं आज आपको बताऊँ राजमा, तो राजमा आपको पता है भारत का नहीं है। <laughs> हम, हम आलू वगैरह, हमें लगता है आलू, आलू भी भारत के नहीं है। असल में मैं बताऊँ ना, ये जो ब्रिंजल हो गया ना हमारा, जो क्या कहते हैं उसको, हिंदी में कहते हैं शायद अपना ब्रिंजल, अब मैं हिंदी में कैसे बोलूँ इसको याद नहीं आ रहा मेरे को, ठीक है, बैंगन, बैंगन जो होता है ना वो भी वो है भारत का मूल, यानी वो भारत का है, ठीक है। बाकी जो अलग अलग डिशेज़ हैं, जो खाने की चीज़ें हैं ना, वो भारत की नहीं है, जो सब्जियां वगैरह हैं वो भारत की नहीं है। तो ये अलग अलग जगहों से अलग अलग देशों में फैली है खाने की चीज़ें भी, और उसी के बारे में हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो यही बात लिखी हुई है कि जब भी व्यापारी और मुसाफिर किसी नए देश में जाते थे, जाने अनजाने वहाँ नई फसलों के बीज बोआते थे। मतलब वो क्या करते थे, जैसे कि मान लो मैं भारत का हूँ, ठीक है, भारत में एक टाइप के बैंगन उगते हैं, मान लो बैंगन वगैरह भारत में उगते हैं, तो मैंने क्या किया, भारत के बीज जाकर भारत, मैं व्यापारी था उस टाइम में मान लो, तो मैं क्या करता था, अपने बीज अपने पास रखता था और मैं मान लो व्यापार के लिए चीन गया, तो मैंने वहाँ पर चीन चीन के अंदर अपने जो हमारे बैंगन वगैरह थे उसके बीज बो दिए। तो ऐसे ही जो था भोजन भी एक जगह से दूसरी जगह, खाने की चीज़ें भी एक जगह से दूसरी जगह फैलने लग गई। उदाहरण के लिए एक और एग्जांपल देता हूँ, स्पैगेटी और नूडल्स, ठीक है। माना जाता है कि नूडल्स चीन से पश्चिमी पश्चिम में पहुँचे और वहाँ उन्हीं से स्पैगेटी का जन्म हुआ। संभव है कि पास्ता अरब यात्रियों के साथ पाँचवीं सदी में सिसिली पहुंचा, जो इटली का एक छोटा सा टापू है। अब मैं इसका मतलब समझाता हूँ क्या है। माना जाता है कि जो नूडल्स वगैरह ना जो हम खाते हैं, हम हमारा तो नहीं, बट चाइना में आपको पता है नूडल्स वगैरह बहुत ज़्यादा खाया जाता है। तो चाइना में जो नूडल्स वगैरह खाया जाता है ना, माना जाता है कि नूडल्स वहीं से आए हैं, चाइना में ही सबसे पहले खाया जाते थे नूडल्स। उसके बाद ये माना जाता है कि है ना, चाइना के रास्ते ये जो हमारे खाने की चीज़ है वो अरब जो अरब जो लोग थे ना, वो चाइना में गए व्यापार करने के लिए, और फिर है ना ये डिश लेकर आए कहाँ पर, इटली के एक टापू में जिसका नाम था सिसिली। सिसिली आपने सुना होगा, जब हमने चैप्टर नंबर वन करा था ना, तो सिसिली सुना था हमने। सिसिली जगह थी जहाँ पर एकीकरण के लिए, इटली के एकीकरण के लिए लड़ाई हुई थी, है ना, याद है ना आपको। देखो मैं हिस्ट्री के सारे चैप्टर अपलोड कर चुका हूँ, उनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, प्लेलिस्ट का मिलेगा link, important question, MCQ, PYQ सब अपलोड किए हैं। ओके, तो हमें क्या समझ आया कि चीन में सबसे पहले ही हमारे ये नूडल्स वगैरह थे, उसके बाद जो अरब व्यापारी थे ना, वो चीन से व्यापार करके जो चीन के नूडल्स वगैरह की चीज़ें थे वो कहाँ पर लेकर गए, हमारे सिसिली में, जो इटली का एक आइलैंड है। और फिर है ना इटली के लोगों ने उसका थोड़ा सा रूप चेंज कर दिया और उस नूडल्स को स्पैगेटी बना दिया। नूडल्स है ना थोड़े पतले होते हैं, स्पैगेटी थोड़ी मोटी होती है। तो ऐसे ही चीज़ों का चेंज आने लग गया, ठीक है। जैसे कि अगर आप देखोगे तो शायद आपको ना पता हो, आज चाउमीन वाले समोसे भी मिलते हैं, ठीक है। तो बेशक जो चाउमीन है वो कहीं और से आई है ना, और फिर हमने थोड़ा उसमें चेंज कर दिया। तो ऐसे ही ये चीज़ें बनने लगी और अलग अलग चीज़ें खाने की चीज़ें आने लगी। ओके जी, यह निश्चित तो नहीं है, परंतु मतलब ये कंफर्म नहीं है कि जी ऐसा ही हुआ होगा कि नूडल्स जो हैं वो चीन में ही बने, ये कंफर्म नहीं है, बट माना जाता है ऐसे, ठीक है। बहुत सारी चीज़ों से हमने ये पता चला है कि हाँ चीन में ही आए और उसके बाद फिर इटली में जाकर ये स्पैगेटीज का रूप चेंज हो गया, ठीक है, बट ये बात कंफर्म नहीं है। परंतु इन अनुमानों के आधार पर इतना ज़रूर कहा जा सकता है कि आधुनिक काल से पहले भी दूर देशों के बीच सांस्कृतिक लेन देन चल रहा था। इससे हमें ये पता चलता है यानी कि पहले भी टाइम, पहले के टाइम में भी लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते थे, अपनी संस्कृति, अपनी संस्कृति की जो चीज़ें हैं, खाने की चीज़ें, वो भी एक जगह से दूसरी जगह फैलाते थे वो, ठीक है। I hope ये बात आपको पता चल गई हो। अब अलग-अलग फसलें जैसे आलू हो गया, सोया हो गया, मूंगफली, मक्का, टमाटर, मिर्च, शकरकंद आदि खाद्य पदार्थ लगभग 500 साल पहले यूरोप और एशिया तक पहुंचे, जब क्रिस्टोफर कोलंबस गलती से उन अज्ञात महाद्वीपों में पहुंच गया जिन्हें बाद में अफ्रीका, अमेरिका के नाम से जाना गया, जाने लगा। अब इसका मतलब क्या है, आपने कहानी ज़रूर सुनी होगी। एक्चुअली एक पर्सन था क्रिस्टोफर कोलंबस, ठीक है, यूरोप का निवासी था वो। उसने क्या किया, वो निकला था भारत की तलाश में, क्योंकि उसको पता था, पता था कि भारत में जी बहुत पैसा है, सारे के सारे मसाले हम वहीं से खरीदते हैं, या तो मसाले लूटेंगे या पैसे लूटेंगे। तो वो निकला था भारत की तलाश में, बट उसकी नाव थोड़ी घूम गई, ठीक है, गलती से घूम गई और वो जा पहुंचा अमेरिका में। फिर अमेरिका में उसने देखा जी आलू, सोया, मूंगफली, टमाटर, इन सब की फसलें हैं, तो वहाँ से उसको बीज वगैरह मिले, फिर वो यूरोप के अंदर लेकर आया, यूरोप से फिर एशिया के अंदर फैली। तो ऐसे ही माना जाता है कि जो आलू है, हमारे ये सोया है, मूंगफली, मक्का, टमाटर, ये सारी की सारी फसल है ना, सबसे पहले अमेरिका में थी और अमेरिका से ही क्रिस्टोफर कोलंबस पूरी दुनिया में लेकर चला गया। और अमेरिका जब मैं बोलता हूँ ना तो पूरा अमेरिका, यानी उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका और जो कैरिबियन आइलैंड है ना, कैरिबियन द्वीप समूह, वो सारे के सारे उस टाइम अमेरिका में ही आते थे, ठीक है। तो मैं समझ आ गया ना कि ये जो अलग अलग फसलें हैं, आलू, सोया, मूंगफली, टमाटर, मिर्च, शकरकंद आदि, ये सारी की सारी जो फसलें हैं, ये क्रिस्टोफर कोलंबस अमेरिका से लेकर आया था यूरोप के में, और फिर यूरोप से एशिया में और पूरी दुनिया में फैल गई, ठीक है। आज देखो भारत में भी टमाटर मिलता है, कैसे मिल पाता है कि क्रिस्टोफर कोलंबस अमेरिका में गया था, फिर यूरोप में फैल, यूरोप में वापस आया, तो यूरोप में वापस आया तो उसने टमाटर बोए, फिर फिर ये जो चीज़ है वो आ, हमारे एशिया में गई, फिर एशिया से कहाँ पर इंडिया में आई, तो ऐसे ऐसे, ओके। कई बार नई फसलों के आने से जीवन में ज़मीन आसमान का फ़र्क आ जाता था, मतलब एक नई फसल के आने से लोगों की ज़िंदगी बदल जाती थी। अब मेरे कहने का मतलब क्या, मैं आपको समझाता हूँ। देखो, साधारण से आलू का इस्तेमाल शुरू करने पर यूरोप के गरीबों की ज़िंदगी अमूल रूप से बदल गई। स्टार्टिंग में उनको कुछ खाने के लिए ज़्यादा पोषक आहार नहीं मिलता था, पर जब आलू आया ना, उन्होंने उगाया तो उनको बहुत पोषक आहार मिलने लगा। और एक टाइम तो ऐसा आया कि जो आयरलैंड के जो काश्तकार है ना, वो आलू पे इतना डिपेंडेंट हो गए कि जब 1840s में, 1840s के दशक में स्पेसिफिकली बताऊं तो 1845 से लेकर 49 के टाइम में जब किसी बीमारी के कारण आलू की फसल खराब हो गई ना, तो लाखों लोग भुखमरी के कारण मर गए, क्योंकि वो आलू पे इतना डिपेंडेंट हो गए कि कोई और फसल उन्होंने उगाई नहीं, उगाई नहीं, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई। पिक्चर भी आपको दिख रही होगी, है ना।
चलो जी, ये तो हमें समझ आ गया कि अभी तक हमने क्या पढ़ा, हमने आधुनिक विश्व के बारे में पढ़ा, हमने ये देखा कि आज तो बहुत बड़े लेवल पे व्यापार होता है, बट पहले भी होता था। पहले भी सिल्क सिल्क रूट या मैं कहूँ रेशम मार्ग का उपयोग होता था व्यापार वगैरह के लिए और संस्कृति वगैरह का आदान प्रदान करने के लिए। भोजन भी एक जगह से दूसरी जगह गया, ठीक है। कैसे जो हमारे टमाटर, मक्का, मूंगफली वगैरह ये सारी की सारी चीज़ें कैसे भारत के अंदर आई और अलग अलग देशों के अंदर गई, वो भी हमने देख लिया। और कैसे खाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया था, यानी जो फसल है, नई फसलें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गई थी लोगों के जीने और मरने का फ़र्क आ गया था इसमें। ओके, चलो ये तो हो गया आपका पार्ट वन। बाकी नेक्स्ट क्लास में हम पार्ट नंबर सेकंड करेंगे इसका, ठीक है, इसको आगे कंटिन्यू करेंगे। ओके, और मैं बता दूं इस चैप्टर के notes है ना आपको Main Point Study 10th, यानी टेलीग्राम पे एक है ना, एक ऐप है टेलीग्राम, उसको डाउनलोड करना, Main Point Study 10th लिखना, वन जीरो लिखना, आप टेलीग्राम के Main Point Study के टेलीग्राम चैनल पे आ जाओगे, उसे ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर आपको notes वगैरह मिल जाएंगे, ठीक है। साथ में हमारे डिफरेंट डिफरेंट चैनल है, जैसे Main Point Study जिस पे आप ये वीडियो देख रहे हो, सब्सक्राइब कर देना। एक Main Point tech हो गया जिस पे मैं अपनी अर्निंग से रिलेटेड वीडियो बनाता हूँ, ठीक है, बताता हूँ कि मैंने अर्निंग वगैरह कैसे करी है, यूट्यूब से अर्निंग, यूट्यूब पे आप वीडियो कैसे बना सकते हो और कौन कौन से प्लेटफॉर्म है, वेबसाइट वगैरह कैसे बना सकते हो। वीडियो अपलोड कर चुका हूँ मैं, तो वो जाकर आप देख सकते हो। साथ ही में Main Point Gaming का भी है, तो अगर कोई गेमर वगैरह है तो आ जाना वहाँ पर, देखते हैं आप कितने बड़े गेमर हो। और यूनिक फैक्ट वगैरह और भी अलग अलग चैनल है, तो उनको आप सब्सक्राइब कर लेना सबको, ठीक है। बाकी कोई भी दिक्कत आए ना तो मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। अब मैं ना आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन पूछता हूँ, ठीक है। अब आप मेरे को ये बताओ कि जो हमारा ये रेशम मार्ग है उसका नाम रेशम मार्ग क्यों पड़ा, आप मेरे को ये बताना, ठीक है। और पुराने टाइम में व्यापार करने के लिए जो म्यांमार के लोग हैं वो किस चीज़ का यूज़ करते थे एज अ पैसे, रुपए वगैरह किस चीज़ का यूज़ करते थे, मुद्रा के यूज़ रूप में किसका यूज़ करते थे, वो आप मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में बताना, ठीक है। बाकी हम नेक्स्ट क्लास में, यानी जब मैं इसका सेकंड पार्ट बताऊंगा तो पहले इन्हीं क्वेश्चंस का आंसर बताऊंगा। अगर आपको पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताना, और पता होना चाहिए, वीडियो देखी तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। बाकी नेक्स्ट वीडियो के लिए स्टे ट्यून, तब तक के लिए thank you so much. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आप चाहो तो इंस्टाग्राम वगैरह पे फॉलो कर सकते हो, Main Point Study का इंस्टाग्राम पे पेज है, फेसबुक पे मिल जाएगा, उसको आप फॉलो कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। बाकी नेक्स्ट वीडियो के लिए स्टे ट्यून। जय हिंद, जय Bharat, Vande Mataram. Thanks for your support, bye bye.